नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक और बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास में। हम भाई किन के साथ बात कर रहे हैं? हम अपनी क्लास नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और कक्षा नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात करते हुए आप सभी को पता है कि मुख्य तौर पर हम लोग जो हमारा ये pw परिवार है आपके सामने प्रस्तुत कर चुका है uday batch. तो हमारी ये जो क्लासेस हैं जो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि YouTube पर जो हमारा pw hindi medium का चैनल है उस पर, और उसी के साथ साथ जो हमारी pw की ऐप है उस पर होती हैं। और class 9th के अंदर आपके जितने भी सब्जेक्ट्स आप देखते हैं, चाहे आपका सामाजिक अध्ययन विषय हो, साइंस विषय हो, या फिर हिंदी सब्जेक्ट हो, या फिर आप देखते हैं कि मैथ हो, इन सभी सब्जेक्ट्स को आप देखते हैं कि बहुत ही प्रशिक्षित, ट्रेंड, एक्सपीरियंस्ड और बेहतरीन धुरंधर टीचर्स के द्वारा uday batch के अंदर पढ़ाया जा रहा है। और आप लोग मेरे साथ क्या करते हैं दोस्तों, आप लोग मेरे साथ मुख्य तौर पर जो हमारा सामाजिक अध्ययन विषय होता है उसको डिस्कस करते हैं। और हमारी आज की इस क्लास में हम लोग आप सभी के साथ लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों, इस चैप्टर को डिस्कस करेंगे। तो मुख्य तौर पर आप भारत के किसी भी बोर्ड के अंदर स्टूडेंट हो, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड के हो, UP board, MP board, Rajasthan board, Jharkhand board, Chhattisgarh board, Bharat के किसी भी Hindi Medium बोर्ड के अंदर class 9th के अगर आप पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये क्लासेस पूरे पूरे तौर पर महत्वपूर्ण है। अब आप सभी के दिमाग में ये सवाल आएगा कि सर ये वाला जो चैप्टर है ये कहां पर हमें मिलेगा? तो दोस्तों मुख्य तौर पर हम लोग देखते हैं कि ये जो आपका चैप्टर है ये राजनीतिक विज्ञान है ना, आप सभी को पता है, जी हाँ, जिसे हम लोग पॉलिटिकल साइंस कहते हैं, उसके अंतर्गत हमें मिलेगा। और बहुत ही महत्वपूर्ण ये हमारा क्या होगा, चैप्टर होगा। तो चैप्टर का नाम आप देख पा रहे हैं, चैप्टर का नाम है लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों। इसका लेक्चर नंबर वन हम लोग अपनी आज की इस क्लास में करने वाले हैं और बहुत आसानी के साथ हम लोग बहुत गहराई वाली बातें आप सभी के साथ अपनी इस क्लास के अंतर्गत करेंगे डिस्कस। ठीक है, तो क्या करते हैं दोस्तों, अपनी क्लास को बहुत ही जबरदस्त तरीके से हम लोग आप सभी के समक्ष रखते चलेंगे और बड़े आनंदित तरीके से चीजों को समझेंगे। तो आज की क्लास में आप लोगों को क्या पढ़ लेना है या फिर किन चीजों को डिस्कस कर लेना है उसको हम लोग देख लेते हैं। हमारी आज की इस क्लास में हम लोग किन चीजों को अध्ययन करेंगे या फिर किन चीजों को हम लोग पढ़ेंगे। तो अगर हम लोग देखें दोस्तों, सबसे पहले लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है, कि लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है या फिर लोकतंत्र के क्या मायने होते हैं, उसको हम लोग क्या करेंगे आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, उसके बाद हम लोग मुख्य तौर पर आप सभी के साथ डिस्कशन करने वाले हैं किस चीज का, लोकतंत्र के लक्षण के बारे में, है ना। लोकतंत्र क्या होता है पहले ये समझेंगे, उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि लोकतंत्र के लक्षण या फिर लोकतंत्र की विशेषताएं क्या होती हैं, है ना, या फिर हम लोग इसे क्या कह सकते हैं कि लोकतंत्र की क्वालिटीज क्या होती हैं उसको देखेंगे। और उसके बाद लोकतंत्र के विरोध में तर्क, है ना। लोकतंत्र शासन करने का, किसी भी देश को चलाने का एक तरीका है। क्या लोकतंत्र शासन करने का यानी कि देश को चलाने का सबसे बेहतरीन तरीका है? क्या इसमें कुछ ना कुछ गलतियां हैं? जी हाँ, कुछ गलतियां इसके अंतर्गत हमें दिखती हैं। उन गलतियों को हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, अपनी आज की इस क्लास में मुख्य तौर पर समझने की कोशिश करेंगे।
तो मोटे मोटे तौर पर ये तीन बिंदु होंगे जिनको अपनी आज की इस क्लास में आप और हम डिस्कस करने वाले हैं। आप लोगों को कुर्सी की पेटी बांध लेनी है, किसी भी तरीके का कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन आपको अपने समक्ष बिल्कुल भी नहीं आने देना होगा। बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सरल तरीके से हम लोग हर एक चीज को समझेंगे, बस आपको पूरा का पूरा ध्यान क्लास के अंतर्गत रखना होगा, ठीक है। तो चैप्टर का नाम एक बार और देख लेते हैं दोस्तों, लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों, और यहां पर हम लोग इन बिंदुओं को अपनी आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर मैं आप सभी से पूछूं, है ना, अगर मैं आप सभी से पूछूं दोस्तों कि ये जो शब्द है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग लोकतंत्र कह रहे हैं, आप लोग इस शब्द के बारे में क्या जानते हैं? आप लोगों ने कहीं ना कहीं इस शब्द को जरूर सुना होगा। कक्षा नाइन्थ में अब आप आ गए हैं, है ना। आप लोगों ने बहुत सारी खबरों में, पिछली क्लासेस के अंदर, या फिर आप लोग जब अखबारों को पढ़ते होंगे तो कहीं ना कहीं इस शब्द को जरूर सुन चुके होंगे। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका अर्थ क्या होता है, क्या आप लोग इसका अर्थ बता सकते हैं? जल्दी से आप लोगों को कमेंट करके बताना होगा कि भैया जी लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है, है ना। चलिए हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। आपको पता है तो आप कमेंट में बताइए, वरना मैं आपकी मदद करता हूं। यहां पर अगर आप देखें कि ये जो शब्द है लोकतंत्र, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, है ना। एक तरफ लिखा है लोक, क्या लिखा है दोस्तों? एक तरफ लिखा है लोक और दूसरी तरफ क्या लिखा है दोस्तों? दूसरी तरफ लिखा है तंत्र। और जब हम लोग इन दोनों शब्दों को जोड़ देते हैं तो हमारे पास क्या बनता है दोस्तों? तब हमारे पास बन जाता है लोकतंत्र। तो भाई इस लोकतंत्र का अर्थ क्या है? अर्थ तो अभी भी समझ में नहीं आया भैया जी। लोक का मतलब क्या होता है दोस्त? लोक का मतलब होता है लोग, है ना। और तंत्र का मतलब क्या होता है? तंत्र का मतलब होता है शासन या फिर देश को चलाने का तरीका। यानी कि ऐसा देश को चलाने का तरीका जहां पर देश के लोग क्या करते हैं, देश पर शासन करते हैं। जैसे हमारे प्यारे भारत को देखिए, हमारे प्यारे भारत के अंदर क्या होता है? क्या एक परिवार देश पर शासन कर रहा है? नहीं। क्या एक ही फैमिली के लोग देश के ऊपर क्या करते हैं, कब्जा करके रखते हैं और उन्हीं के परिवार के लोग क्या करते हैं, देश पर शासन कर रहे हैं? नहीं, देश की जनता में से ही क्या किया जाता है, लोग चुनकर आते हैं और वो देश को चलाते हैं, है ना। तो लोकतंत्र का मतलब क्या हुआ? लोगों के द्वारा किया जाने वाला शासन, ठीक है। जब किसी देश के अंदर वहां की जो नागरिक होते हैं या फिर आप क्या देखते हैं कि वहां की जो जनता होती है, जब वो अपने द्वारा क्या करती है, देश का शासन चलाती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग लोकतंत्र कहते हैं। तो ये तो यहां पर हमने सिर्फ इसके एक अर्थ को समझा। हमने जब इस शब्द को बांटा तो हमने इसके दो शब्दों को देखा, लोक और तंत्र। लोक का मतलब हुआ लोग यानी कि जनता, और तंत्र का मतलब हुआ शासन। अर्थात एक ऐसा देश जहां पर उस देश को उस देश के नागरिकों के द्वारा, उस देश को उस देश की जनता के द्वारा चलाया जाता है, उसी को हम लोग लोकतंत्र कहते हैं। अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, इसको बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे और उसी के साथ साथ हम लोग ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि दुनिया के किन किन देशों के अंदर हम लोग लोकतांत्रिक देशों को देखते हैं, है ना। हम लोग दुनिया के किन किन देशों में क्या देखते हैं, लोकतंत्र को देखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं। सबसे पहले आप देखिए कि अगर आप लोग आज के समय में दुनिया के अधिकांश देशों में देखें तो वहां पर आपको लोकतंत्र दिख जाता है या फिर लोकतांत्रिक सरकारें दिखती हैं। आपकी किताब 2017 में छपी थी तो उसी के लिए आप देखते हैं कि उसी का आंकड़ा आपके सामने पेश किया गया है। वहीं अगर हम लोग साल 2023 के अंतर्गत देखें तो दोस्तों आज के समय में भी हम देखते हैं कि दुनिया के अधिकतर देशों में हमें लोकतंत्र दिखता है। आप अमेरिका में देखिए, आप उसी के साथ साथ भारत में देखिए, आप उसी के साथ साथ ब्राजील में देखिए, कनाडा में देखिए, आप न्यूजीलैंड में देखिए, ऑस्ट्रेलिया में देखिए, तो दुनिया के अधिकांश देशों में अगर आप देखें तो आपको क्या दिखता है कि वहां पर लोकतांत्रिक सरकारें हैं। यानी कि इन देशों के अंदर क्या होता है कि जनता के द्वारा ही देश के शासन को चलाया जाता है। जनता अपने में से कुछ लोगों को चुनती है और ये जो चुने हुए लोग होते हैं ये देश का शासन करते हैं, देश को क्या करते हैं, आगे बढ़ाने में अपना योगदान देते हैं। हाँ, अगर हम लोग देखें कि लोकतंत्र के अंदर कई खामियां होने के बावजूद अधिकांश जो लोग देश हैं वहां पर क्या दिखता है आपको, लोकतंत्र को ही चुना जाता है। अगर मैं आपसे कहूं, आप लोगों ने कहीं ना कहीं ये सुना होगा, अरे भैया जी ये जो सरकारी लोग हैं ना ये बहुत धीरे धीरे काम करते हैं, ये जो सरकारी काम होता है बहुत धीरे धीरे होता है। आप लोगों ने सुना है ऐसा? हाँ भैया जी पुल बन रहा है, इस पुल को बनने में ना तकरीबन दस साल लग गए, ऐसा सुना है आपने? जी हाँ, आप देखते होंगे कि आपके आसपास बहुत सारे ऐसे आप देखते हैं कि सरकारी काम होते हैं, बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट आप देखते हैं कि काम हो रहे होते हैं जो बहुत धीमे धीमे हो रहे होते हैं, और जो जनता होती है ना वो लोकतंत्र से खुश नहीं होती है। उनको लगता है कि भाई बहुत धीमे धीमे काम हो रहा है, चीजें उतनी तेजी के साथ नहीं हो रही हैं। लेकिन अगर उसी जनता से अगर मैं आपसे पूछूं कि मैं आपको दो ऑप्शंस दूं कि अगर मैं आपसे कहूं कि भारत के अंदर राजतंत्र या फिर भारत के अंदर लोकतंत्र होना चाहिए, तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप भारत के अंदर क्या देखना चाहेंगे। लोकतंत्र का मतलब कि भाई जनता अपने में से ही क्या करेगी, चुन चुनकर नेता लोगों को भेजेगी और ये नेता लोग देश को चलाएंगे। वहीं राजतंत्र का मतलब क्या हुआ? वहीं राजतंत्र का मतलब होता है दोस्तों राजा का राज, कि भैया जी एक व्यक्ति या फिर उसका परिवार ही क्या करेगा, पूरे देश पर शासन करेगा और यही लोग पीढ़ी दर पीढ़ी देश पर शासन करते रहेंगे। क्या चुनना चाहेंगे आप अपने देश के अंदर? आपको पता है कि भाई राजतंत्र नहीं चुना जाना चाहिए, क्योंकि राजतंत्र के अंदर जनता को दबाया जा सकता है, राजतंत्र के अंदर जनता की बातों को नहीं सुना जाता। ये लोकतंत्र ही है। आप क्या देखते हैं कि हाँ लोकतंत्र में बहुत खामियां हैं, बहुत कमियां हैं, लेकिन आप ये देखते हैं कि भाई जनता को उम्मीद है कि ये लोकतांत्रिक तरीका ही देश को चलाने का सबसे बेहतरीन तरीका है। हाँ लोकतंत्र में सस्ता काम हो रहा है, लोकतंत्र में आप देख रहे हैं कि काम जो है वो सुस्त हो रहा है, धीमे धीमे गति से होता है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि हमारे देश में राजतंत्र आ जाना चाहिए, तो अधिकतर लोग कहेंगे कि नहीं नहीं भाई राजतंत्र नहीं होना चाहिए, लोकतंत्र ही ठीक है, देश की चलाने की पावर देश की जनता के पास होनी चाहिए, किसी परिवार विशेष के पास नहीं होनी चाहिए, है ना। तो यहां पर हम लोग देखते हैं कि अधिकांश जो लोग हैं वो राजतंत्र को पूरे पूरे तौर पर नकार देंगे कि भैया जी राजा का राज नहीं चाहिए, हमें तो लोकतंत्र ही पसंद है, जिससे हमें कहीं ना कहीं ये विश्वास आता है कि लोकतांत्रिक जो तरीका है वो मुख्य तौर पर क्या है, किसी भी देश को चलाने का सबसे अच्छा तरीका है, ठीक है। तो अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, लोकतंत्र के संदर्भ में जो इसकी परिभाषा है, जो इस अध्याय के अंतर्गत दी गई है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। लोकतंत्र का अर्थ क्या हुआ? लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, एक जिसका अर्थ हुआ लोग और दूसरा मतलब हुआ तंत्र का मतलब हुआ शासन, यानी कि एक ऐसा देश जो वहां की जनता के द्वारा चलाया जाता है। इसी के संदर्भ में कुछ और परिभाषाएं भी हैं, उनको हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, एक एक कर कर आप सभी के सामने डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। चलिए तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं शब्द आपके सामने लिखा हुआ है दोस्तों, क्या लिखा है? लोकतंत्र। भैया जी, जिस प्रकार की शासन व्यवस्था में शासक, जो आप देखते हैं शासक का मतलब क्या होता है दोस्तों, शासक का मतलब होता है शासन करने वाला या फिर राज करने वाला, लोगों के द्वारा चुना जाता है। अब हमारे देश के अंदर देखिए, हमारे देश के अंदर राष्ट्रपति जी हैं, हमारे देश के अंदर प्रधानमंत्री जी हैं, हमारे राज्यों के अंदर आप लोग देखते हैं कि मुख्यमंत्री जी हैं, आपके इलाकों के अंदर आप देखते हैं कि विधायक यानी कि एम एल एज होते हैं, ऐसे ही आपके क्षेत्र के अंदर आप लोग देखते हैं कि निगम पार्षद होते हैं। अगर आप गाँव से होंगे तो आपको अपने गाँव के अंदर मुखिया दिख रहा होगा, प्रधान दिख रहा होगा या फिर सरपंच दिख रहा होगा। ऐसे ही अगर आप लोग किसी शहर से होंगे तो वहां पर आपको मेयर या फिर आप लोग देखते हैं कि महापौर दिख रहा होगा। ये जो सब लोग आपके अलग अलग लेवल पर क्या करते हैं, शासन कर रहे हैं, है ना। ये लोग कहां से आए हैं? ये लोग जनता के द्वारा चुनकर ही तो आए हैं। जी हां, आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत क्या होता है दोस्तों, लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत जो देश के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो देश पर शासन करते हैं। वो अपने में से क्या करते हैं, वो अपने में से कुछ लोगों को चुनकर देश पर शासन करने के लिए भेजते हैं। अब भाई देश के प्रधानमंत्री कहां से आए हैं? हम लोगों ने ही तो क्या किया है, देश, देश के अंदर मुख्य तौर पर चुनाव हुए और उनके बाद उनको देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। तो आप मुख्य तौर पर देख रहे हैं कि लोकतांत्रिक देश के अंदर जितने भी हमारे शासक या फिर आप लोग देखते हैं कि जो नेता लोग होते हैं वो मुख्य तौर पर जनता के द्वारा चुनकर ही भेजे गए होते हैं। ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसी को हम लोग लोकतंत्र कहते हैं कि कोई ऐसी शासन व्यवस्था यानी कि किसी देश को चलाने का ऐसा तरीका जहां पर जो शासक यानी कि जो नेता नेता लोग होते हैं वो जनता के द्वारा चुने जाते हैं, उसी को हम लोग लोकतंत्र कहते हैं। यहां पर आप लोग देखिए वोटिंग का एक सिंबल आपको दिख रहा है कि देश के अंदर आप देखते हैं कि चुनाव होते हैं। अब मैं आपसे पूछूंगा कि हमारे भारतवर्ष के अंतर्गत आप देखते हैं कि चुनाव होते हैं कितनी समय अवधि के बाद, अगर मैं आपसे पूछूं हमारे प्यारे भारतवर्ष के अंतर्गत आप देखते हैं कि चुनावों को अर्जित किया जाता है या फिर कंडक्ट किया जाता है। जल्दी बताइए, हमारे प्यारे भारत देश के अंदर आप कितने सालों के अंतराल में देखते हैं कि चुनाव कराए जाते हैं। देखिए हर आ, देखते हैं कि देश के अंदर चुनाव होते हैं और हमारे प्यारे भारतवर्ष के अंतर्गत हर पांच साल के बाद चुनाव कराए जाते हैं, ये तो पता है ना आपको? जी हाँ। चलिए, अब तक हमने लोकतंत्र क्या है, है ना, उसकी परिभाषा की कुछ रूपरेखा आपके सामने पेश की और उसी के साथ साथ हमने ये देखा कि लोकतंत्र में ना कुछ ना कुछ कमियां हैं। भाई कोई भी शासन का तरीका सबसे बढ़िया नहीं होता, लोकतंत्र में कुछ कमियां हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि अगर हम लोग किसी भी व्यक्ति से ये कहेंगे कि क्या देश के अंदर राजतंत्र को लेकर आए, वो कहेगा कि नहीं नहीं भाई राजतंत्र को मत लाओ, देश के अंदर लोकतंत्र को ही रखो, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर देश को चलाने की पावर देश की जनता के पास है। देश की जनता प्रधानमंत्री से पूछ सकती है, हमने आपको चुनकर भेजा था, आपने जो वादे किए थे उसको पूरा किया कि नहीं किया। राजा से पूछ सकते हो? नहीं पूछ सकते। पूछ के देखो, राजा आपकी गर्दन कटवा देगा। लेकिन आपको पता है कि लोकतंत्र के अंदर पावर जो होती है वो जनता के पास होती है और जनता पूछ सकती है और नेता लोगों को जवाब देना पड़ता है। अब यहां पर अगर आप लोग देखें दोस्तों, हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि दुनिया के अंदर एक, अभी तक तो हमने दो चीजों को आप सभी के समक्ष रखा है ना। अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने मुख्य तौर पर आप सभी के सामने दो चीजों को रखा। एक तो कहा राजतंत्र, याद है ना आपको, एक तो हमने राजतंत्र को डिस्कस किया। राजतंत्र का मतलब क्या होता है कि जब कोई एक व्यक्ति या फिर आप लोग देखते हैं कि मुख्य तौर पर कोई परिवार, है ना, जब कोई एक व्यक्ति या फिर उसका परिवार किसी क्षेत्र पर शासन करता है और उन्हीं के घर वाले या फिर उसी फैमिली के लोग एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी जनरेशंस के हिसाब से शासन करते रहते हैं। जैसे भारत में आप देखते थे कि पुराने समय में बहुत सारा राजा, बहुत सारे राजा लोग होते थे, तो उसे राजतंत्र कहा जाता है। वहीं देश पर शासन करने का दूसरा तरीका हम लोग लोकतांत्रिक तरीके के तौर पर देख रहे हैं कि जिसमें देश की जनता ही अपने में से कुछ लोगों को चुन लेती है और ये जो चुने हुए लोग होते हैं ये देश को चलाते हैं। अब देश को चलाने का तीसरा तरीका भी है भाई, और इसे क्या कहा जाता है, उसे हम लोग यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों, इसे कहा जाता है मुख्य तौर पर सैन्य तंत्र। क्या कहा जाता है दोस्तों, सैन्य तंत्र, है ना, सैन्य तंत्र। देखिए हर देश के अंदर आप देखते हैं कि सरकारें होती हैं, हर देश के अंदर आपको दिखता है कि सरकार यानी कि जनता के द्वारा चुने गए नेता लोग होते हैं, और हर देश के अंदर आप लोग देखते हैं कि सेना होती है। जैसे भारत के अंदर भारतीय सेना है, पाकिस्तान के अंदर पाक आर्मी है, अमेरिका के अंतर्गत अमेरिकन आर्मी है, है ना। अब देखिए एक देश का एग्जाम्पल आपको यहां पर दिया गया है। भैया जी एक देश है जिसका नाम है म्यांमार, है ना, ये है म्यांमार। भारत के एकदम आप क्या देखते हैं दोस्तों, पूर्व के अंदर मौजूद है, है ना। ये रहा हमारा प्यारा भारत, और आप देख रहे हैं कि ये जो है, ये जो छोटा सा देश आपको दिख रहा है दोस्तों, ये है म्यांमार, ठीक। और इसी का एक और नाम है, इसी को बर्मा भी कहा जाता है, ठीक है, बर्मा भी इस देश को कहा जाता है। भैया जी ये जो देश था ना, ये क्या था दोस्तों, ये एक लोकतांत्रिक देश था। आप क्या देखते हैं कि ये जो देश था ये एक लोकतांत्रिक देश था। इसका मतलब क्या है कि यहां पर ना चुनी हुई सरकार थी, यहां पर जनता ने क्या किया था, जो अपने नेता लोग थे उनकर उनको चुनकर भेजा था, और वो लोग क्या कर रहे थे, देश को चला रहे थे। बहुत सी बार ये देखा जाता है कि लोकतांत्रिक देशों के अंदर जो सेना होती है ना, वो सेना क्या कर देती है, सेना तख्ता पलट कर देती है। तख्ता पलट यहां पर एक शब्द लिखा है दोस्तों, तख्ता पलट का मतलब क्या होता है, तख्ता पलट का मतलब होता है कि जो जनता के द्वारा भेजे गए नेता लोग हैं उनको हटा दिया जाता है सेना के द्वारा, उनकी शक्तियों को खत्म कर दिया जाता है, और सेना क्या कहती है कि भैया जी अब देश पर ना हम लोग शासन करेंगे और हम देश को चलाएंगे। इसी को क्या कहा जाता है, इसी को सैन्य तंत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इसी को सैन्य तंत्र कहा जाता है। तो हाल फिलहाल में अगर आप लोग देखें दोस्तों कि हमारा जो पड़ोसी देश है म्यांमार, वहां की सेना ने तख्ता पलट किया और वहां पर जो लोकतांत्रिक सरकार थी उसको समाप्त कर कर वहां के जो सेना अध्यक्ष उन्होंने क्या कर लिया भैया, उन्होंने देश के ऊपर क्या कर दिया, चुनी हुई सरकार को खत्म कर दिया और मुख्य तौर पर अपना अपना शासन करने का तरीका स्थापित किया। और म्यांमार के अंदर अगर आप लोग वर्तमान समय में देखते हैं तो हमें वहां पर लोकतंत्र नहीं दिखता है, है ना। सैन्य तंत्र का मतलब क्या हुआ, सैन्य तंत्र का मतलब हुआ कि देश को चलाने का एक और तरीका है।
जिसके अंतर्गत आप देखते हैं कि जो देश की चुनी हुई सेना होती है वो लोकतांत्रिक नेताओं को या फिर जो लोगों के द्वारा चुने गए नेता लोग होते हैं उनको खत्म कर देती है। उनको कहती है कि अब तुम्हारी शक्तियां नहीं रहेंगी, अब देश को हम चलाएंगे, और सेना पूरे देश पर अपने हिसाब से कब्जा कर लेती है। देश के राष्ट्रपति का पद, देश के प्रधानमंत्री का पद समाप्त कर दिया जाता है। और सैन्य तंत्र के अंदर भी आप क्या कर सकते हैं, क्या आप सेना के खिलाफ कुछ बोल सकते हैं अगर सेना नहीं चला रही है देश को सही तरीके से? नहीं। सैन्य तंत्र के अंदर भी आप देखते हैं कि आप मुख्य तौर पर क्या है, सेना की क्या नहीं कर सकते दोस्तों, आप सेना के खिलाफ नहीं बोल सकते। अगर आप बोलेंगे तो ये आपको समाप्त कर देते हैं। तो राजतंत्र हुआ या फिर सैन्य तंत्र हुआ, इन दोनों ही शासन करने के तरीकों में आप देख रहे हैं कि जनता को पूरी आजादी नहीं दी जाती है। भाई ये लोकतांत्रिक तरीका ही है जहां पर आप लोग देखते हैं कि जनता अपनी समस्याओं के बारे में बोल सकती है, जनता अपनी परेशानी के बारे में आप लोग देखते हैं कि बोल सकती है। आगे बढ़ना शुरू करते हैं दोस्तों, कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु यहां पर हम लोग देख लेते हैं। यहां पर एक और देश के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, और ये जो देश है दोस्तों इसे हम लोग किस नाम से पुकार रहे हैं, इस देश को हम लोग कह रहे हैं सऊदी अरब। आप लोगों ने जरूर इस देश के बारे में कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। ये रहा भैया जी, है ना, ये हमारा प्यारा भारत है, और आप देखते हैं कि भारत से कुछ ही दूरी पर आपको दिखता है क्या है दोस्तों, एक छोटा सा देश है सऊदी अरेबिया। अच्छा, सऊदी अरब के अंतर्गत क्या दिखता है दोस्तों, सऊदी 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 अरब के अंतर्गत अगर हम लोग देखते हैं तो ये हम हमें किस प्रकार के देश का शासन दिखता है, यहाँ पर हमें राजतंत्र दिखता है। हम लोग मुख्य तौर पर क्या कर रहे हैं, हम लोग दुनिया के अंदर अलग अलग तरीके से जो देशों को चलाने के तरीके हैं, है ना, उनको डिस्कस कर रहे हैं। और यहां पर हम लोग राजतंत्र के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए राजतंत्र का मतलब क्या है, जैसे मैंने आपको भी पहले भी बताया कि भैया जी यहां पर क्या होता है कि यहां पर राजा को चुना नहीं जाता, जनता ने इनको नहीं चुना है। आप देखिए कि इनके पूर्वज, बहुत पूर्वज जो रहे होंगे होंगे उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने अपने आप को यहाँ का राजा घोषित कर लिया, और उसी के बाद फिर इनकी जो जनरेशंस थी, इनकी जो पीढ़ियां थी, वो इस पूरे के पूरे इलाके पर शासन करती आ रही है। तो राजतंत्र के अंदर क्या देखते हैं कि जो राजा होता है वो जनता के द्वारा चुना नहीं जाता। आप देखते हैं कि एक परिवार का व्यक्ति क्या कर लेता है, अपने आप को राजा घोषित कर लेता है, और फिर आप देखते हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी जनरेशंस के हिसाब से उस परिवार से ही राजा बनता रहता है। और आज के समय में अगर आप लोग देखें दोस्तों, ये जो व्यक्ति हैं सलमान बिन अब्दुल अजीज, ये सऊदी अरब के राष्ट्रपति के तौर पर या फिर आप देख सकते हैं कि राजा के तौर पर कार्य कर रहे हैं, है ना। और यहां पर आप लोग देखिए कि सऊदी अरब में लोकतंत्र भी नहीं है। यहां पर भी आप देखते हैं कि यहां पर जनता के द्वारा चुने हुए लोग नहीं है। देश के शासन को आप देखते हैं कि देश का जो शासन है वो देश की जनता के द्वारा नहीं चलाया जा रहा है, कुछ परिवार के लोग या फिर कुछ व्यक्तियों के द्वारा चलाया जा रहा है। अब सऊदी अरब के अंदर मान लीजिए कि अगर कोई कानून बनाया गया, सऊदी अरब के अंदर अगर जिस तरीके से देश को चलाया जा रहा है, और अगर आप सऊदी अरब में रह रहे हैं और अगर आपको वो कानून पसंद नहीं है और आप चाहते हैं कि भैया जिस कानून को बदला जाए, क्या आप राजा के खिलाफ बोल सकते हैं? बोल के देखिएगा, आप अगले दिन दिखेंगे ही नहीं, है ना। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जो राजतंत्र वाले देश होते हैं वहां पर राजाओं के खिलाफ अगर आप असहमति रखते हैं तो आपको अपनी असहमति जाहिर करने का पूरा मौका नहीं मिलता, और मुख्य तौर पर क्या मिलती है, स्वतंत्रता, आजादी पूरे तौर पर नहीं मिलती है। तो राजतंत्र के बारे में हमने देखा और उसी के साथ साथ दोस्तों हमने सैन्य तंत्र की कहानी को आपके सामने डिस्कस किया, है ना।
अब यहां पर अगर आप लोग देखें कि मुख्य तौर पर आ, कुछ परिभाषाएं हमारे सामने रखी गई हैं और उनको हम लोग क्या कर लेते हैं, आपके समक्ष डिस्कस करना शुरू कर देते हैं। अब देखिए यहां पर एक और शब्द आपके सामने रखा जा रहा है जिसे क्या कहा जा रहा है दोस्तों, जिसे कहा जा रहा है तानाशाही, है ना। राजशाही का मतलब क्या होता है दोस्तों? राजशाही का मतलब होता है राजा का राज, है ना। राजशाही कह लीजिए या फिर राजतंत्र कह लीजिए, एक ही चीज के दो है नाम। जैसे भारत कहते हैं, इंडिया कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं, देश तो एक ही है, इसके अलग अलग नाम है। ऐसे ही राजशाही कह लीजिए या फिर आप राजतंत्र कह लीजिए, एक ही चीज है। वहीं किसी देश को चलाने का एक और तरीका है, लोकतांत्रिक तरीका देख लिया, राजतंत्र वाला तरीका देख लिया, सैन्य तंत्र देख लिया। अब यहां पर एक शब्द आपके सामने आया है जिसे कहा जा रहा है तानाशाही, है ना। और तानाशाही को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है अधिनायकवाद। क्या कहा जाता है हिंदी में, और अच्छी हिंदी में इसको अधिनायकवाद भी कहा जाता है। तो इसे तानाशाही भी कह सकते हैं या फिर अधिनायकवाद। अच्छा, अधिनायकवाद या फिर तानाशाही क्या होती है भैया जी? कोई ऐसा देश जहां पर आप लोग देखें कि जहां पर लोकतंत्र हो, कोई ऐसा देश जहां पर लोकतंत्र हो, लोकतांत्रिक तरीके से देश को चलाया जाता हो, यानी कि चुनाव होते हो, और चुनाव होने के बाद आप देखें कि कोई व्यक्ति चुनकर आए, और जो व्यक्ति चुनकर आए, जो देश के शासन पर बैठे, वो क्या करे दोस्तों, देश के शासन पर आ गया, उसके बाद वो कहे कि भैया जी मैं तो लोकतंत्र को मानता ही नहीं हूं, मैं तो लोकतंत्र को मानता ही नहीं हूं। वो क्या कर दे, वो लोकतंत्र को ही गलत बोल दे। क्या ऐसा कभी हुआ है? जी हाँ दोस्तों, ऐसा दुनिया के अंतर्गत आप देखते हैं कि बहुत बार हुआ है। यहां पर हम लोग आपको जर्मनी का एग्जाम्पल देंगे। आप क्या देखते हैं, हम यहां पर आपको जर्मनी नामक देश का एग्जाम्पल देंगे। भैया जी जर्मनी के अंदर आप देखते हैं कि साल 1930 के आसपास, 31 के आसपास आप देखते हैं कि चुनाव हुए, और उस चुनाव के अंदर एक व्यक्ति बहुत ज्यादा वोटों के साथ जीत कर आता है, और उस व्यक्ति का नाम क्या है दोस्तों, उस व्यक्ति का नाम क्या है भैया, उस व्यक्ति का नाम है हमारा हिटलर, है ना। और ये जो हिटलर था ये चुनाव जीतकर आ जाता है, जनता से कहता है कि मैं तुम्हारी बातें पूरी कर दूंगा। और जब ये चुनाव जीतकर आया, इसके बाद इसने क्या कह दिया, ये कह दिया कि मैं तो लोकतंत्र को मानता ही नहीं हूं। जो उनका संसद था उसके अंतर्गत आप देखते हैं कि संसद को समाप्त कर दिया, जो देश का संविधान, देश के जो नियम थे उसे फाड़ कर फेंक दिया, और पूरे देश की शक्ति जो थी वो अपने पास रख ली, और अब इसके खिलाफ कोई भी चीज नहीं बोली जा सकती। तो अधिनायकवाद या फिर तानाशाही क्या होती है, देश की शासन करने का ऐसा तरीका जिसमें आप देखते हैं कि कोई व्यक्ति लोकतांत्रिक तरीके से चुना जाता है और फिर देश के चलाने की जो सारी शक्तियां होती हैं वो अपने पास रख लेता है, और उसी को हम लोग तानाशाही कहते हैं। तानाशाही वाला जो देश होता है वहां पर तो सबसे ज्यादा आप देखते हैं कि जनता परेशान होती है। आप अपने शासक के प्रति आप बिल्कुल भी नहीं बोल सकते। जैसे आज के समय में हम लोग देखें दोस्तों कि जो हमारा नॉर्थ कोरिया है, है ना, वहां पर अगर आप लोग देखें कि जो किंग जोंग उन है वो जो एक ऐसा ही तानाशाह है और जनता को उसने परेशान किया हुआ है, और है ना। और जर्मनी के अंतर्गत आप देखते थे कि प्रथम विश्व युद्ध, दूसरे विश्व युद्ध से पहले हिटलर का भी ऐसा ही तानाशाही वाला रूप हुआ करता था, ठीक है। अब यहां पर एक व्यक्ति के बारे में आप देखते हैं कि यहां पर आपको बताया जा रहा है जिनका नाम है अरस्तु, ठीक है। एक बहुत ही बड़े दार्शनिक हुए हैं, एक बहुत ही बड़े ज्ञानी व्यक्ति हुए हैं। इन्होंने कहा है कि लोकतंत्र क्या है कि कई लोगों के शासन को लोकतंत्र कहा जाता है, है ना। लोकतंत्र को डिफाइन करने की अगर यहां पर देखा जाए, जो परिभाषा दी गई है अरस्तु के द्वारा, अरस्तु जी अरस्तु जी कह रहे हैं कि जब किसी देश के अंतर्गत बहुत सारे लोग क्या करते हैं, शासन को संभालते हैं, है ना। राजतंत्र के अंदर आप देखते हैं कि एक व्यक्ति राजा होता है, वही चलाता है। वहीं आप देखते हैं कि अधिनायकवाद या फिर तानाशाही के अंतर्गत भी आप देखते हैं कि एक व्यक्ति है और वही शासन चला रहा है। वहीं सैन्य तंत्र के अंदर भी एक आर्मी का जो लीडर होता है, है ना, आर्मी चीफ, वही देश को चलाता है। लेकिन लोकतांत्रिक तरीके में आप देख रहे हैं कि ऐसा शासन का व्यवस्था जहां पर बहुत से लोग देश के शासन को चलाते हैं। वहीं अगर आपने क्या देखा, वहीं अगर हम लोग देखें राजशाही, राजशाही के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कुछ मुट्ठी भर लोग, है ना, कुछ मुट्ठी भर लोग, जैसे राजा हुआ या फिर राजा का परिवार, है ना, राजा हुआ या फिर राजा का परिवार। जैसे अगर हम लोग सऊदी अरब के अंतर्गत देखें तो पूरे सऊदी अरब के अंतर्गत ये राजा जी और इनके परिवार के लोग ही क्या करते हैं, शासन को चलाते हैं, है ना। और वहीं पर अगर हम लोग तानाशाही के बारे में देख रहे हैं दोस्तों, तानाशाही का मतलब होता है कि देश को चलाने की सारी शक्ति एक व्यक्ति के पास होगी, है ना। वो परिवार के साथ भी शेयर नहीं करता अपनी पावर। जो हिटलर था वो परिवार के साथ भी अपनी पावर को शेयर नहीं करता, ठीक है। तो ये मुख्य तौर पर आपने लोकतंत्र है, उसी के साथ राजशाही या फिर राजतंत्र क्या होता है, तानाशाही क्या होती है और सैन्य तंत्र क्या होता है, उसको हमने आप सभी के सामने डिस्कस करने की पूरे पूरे तौर पर कोशिश करी है। अब आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं मित्रों, और यहां से हम लोग कहानी को और गंभीरता के साथ और बहुत ही और अच्छे तरीके से आपके सामने रखते हैं। लिखा है कि लोकतांत्रिक शासन में सरकार चलाने वाली विधायिका को चुनने का अधिकार लोगों के पास होता है। अब आप कहेंगे सर ये कौन कौन से शब्द लिया है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है ना। देखिए सबसे पहले आप सभी को पता है कि जिस भी देश के अंदर हम लोग यहां पर क्या बात कर रहे हैं, हम लोग यहां पर लोकतंत्र की बात कर रहे हैं। तो लोकतंत्र अगर किसी भी देश में है तो वहां पर सबसे पहले हमें क्या दिखेगा भैया जी, वहां पर ना चुनाव होते हुए दिखेंगे, है ना। देखिए हमारे प्यारे भारत में देखिए, हम ये कहते हैं कि हमारा प्यारा भारत एक लोकतांत्रिक देश है। क्यों? क्योंकि हमारे प्यारे भारत में चुनाव होते हैं हर पांच साल के बाद। और जनता क्या करती है दोस्तों, जनता अपने इलाकों से क्या करती है, नेता लोगों को चुनकर भेजती है। हर एक क्षेत्र से एक एक व्यक्ति चुनकर आता है, है ना। हमारा जो पूरा भारतवर्ष है आप देखते हैं कि इसमें से बहुत सारे लोग चुनकर आते हैं। और ये जो जीते हुए लोग होते हैं, ये जो नेता लोग होते हैं, ये क्या करते हैं, ये अपनी एक टीम बना लेते हैं और इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को हम लोग सरकार कहते हैं। इसी को अंग्रेजी में गवर्नमेंट कहा जाता है। तो गवर्नमेंट क्या है कि जितने भी हमारे जीते हुए नेता लोग होते हैं, इनको जो देश को चलाने की जिम्मेदारी दी जाती है, इसी को सरकार कहा जाता है। अकेला व्यक्ति तो नहीं चला सकता देश को, अकेला व्यक्ति पूरे देश का विकास नहीं कर सकता। तो ये जो जीते हुए लोग होते हैं ये एक टीम बनाते हैं। जैसे क्रिकेट का खेल अकेले नहीं जीता जा सकता, सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी नहीं जिता सकते, उसके लिए पूरी टीम की जरूरत होगी, है ना। हमें हमें विराट कोहली जी भी चाहिए, हमें गौतम गंभीर जी भी चाहिए, हमें हर एक खिलाड़ी चाहिए। ऐसी आप क्या देखते हैं दोस्तों, ऐसी पूरे देश के विकास के लिए नेता लोग अपनी टीम बनाते हैं जिसे सरकार कहा जाता है, है ना। और ये मुख्य तौर पर क्या है, यही लोग क्या करते हैं, यही लोग देश को चलाने के विधायक या फिर कानून बनाते हैं। विधायक का मतलब क्या, विधायिका का मतलब क्या होता है, देश की संसद, है ना। ये लोग देश की संसद में या फिर देश की विधायिका में बैठते हैं और देश को चलाने के कानून बनाते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले हमें पता है कि भैया जी लोकतांत्रिक देश के अंदर चुनाव होते हैं, यहाँ पर चुनी हुई सरकार या फिर जो नेता लोग होते हैं वो अपनी टीम बनाते हैं या फिर सरकार बनाते हैं, और यही सरकार क्या करती है, देश को चलाने के कानून बनाती है। देश में जितने भी कानून बनते हैं यही नेता लोग तो बनाते हैं, और देश के विकास कराने की जो जिम्मेदारी होती है वो भी हमारे इन नेता लोगों के पास ही होती है। अब यहाँ पर लिखा है कि सबसे पहले अगर हम लोग देखें कि ग्रीस के जो शहर थे वहां पर क्या किया गया, सबसे पहले लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को स्थापित किया गया। तो कभी ना कभी तो ऐसा रहा होगा कि लोकतंत्र की शुरुआत हुई होगी, क्योंकि अगर हम लोग इतिहास को देखते हैं, आदि काल से देखते हैं, तो मनुष्य के अंतर्गत राजाओं का ही शासन रहा था कि छोटे छोटे कबीले हुआ करते थे और उन कबीलों के अंतर्गत एक मुखिया होता था, वही शासन किया करता था। धीरे धीरे ये कबीले बढ़ते चले गए, कबीलों को मिलाकर आप देखते हैं कि शहर बने, शहरों को मिलाकर राज्य बने, फिर बड़े बड़े साम्राज्य और देश बन गए। लेकिन आप देखते हैं कि इसी के साथ साथ लोकतंत्र की जो शुरुआत थी कि देश के अंदर जो रहने वाले लोग हैं वही अपने में से कुछ लोगों को चुनकर भेजेंगे और वो देश को चलाएंगे। इसकी सबसे पहली शुरुआत हमें ग्रीस यानी कि यूनान के अंतर्गत होती हुई दिखती है, और वो भी पांचवी सदी के अंतर्गत हमें होती हुई दिखती है। अभी हम लोग इक्कीसवीं सदी के अंतर्गत हैं, है ना, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं। तो आज से आप लोग देख रहे हैं कि काफी सैकड़ों साल पहले, लगभग पंद्रह सौ साल पहले आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर क्या किया गया था कि ये हमारी जो लोकतांत्रिक व्यवस्था की शुरुआत थी वो दुनिया के अंतर्गत की गई थी। ठीक है, अब यहां पर कुछ और विशेषताएं हम लोग डिस्कस कर रहे हैं लोकतंत्र के संदर्भ में। लोकतंत्र की विशेषताएं, लक्षण यहां पर आप देख रहे हैं, लिखा है ना हेडिंग में, लोकतंत्र के लक्षण या फिर लोकतंत्र की विशेषताएं। लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत असली पावर जनता के पास होती है, है ना, आप सभी को पता है। देखिए आखिरी फैसला जो होता है वो क्या होता है दोस्तों, आप सभी को पता है, वो जनता के पास होता है, है ना। अब देखिए हमारे देश के अंदर ही आप देख लीजिए, चुनाव होते हैं हर पांच साल में, आपको लोकसभा के चुनाव होते हुए दिख जाते हैं, या फिर आपके अलग अलग राज्यों के अंदर जो विधानसभाएं हैं वहां पर भी चुनाव होते हुए हमें दिख जाते हैं। अब देश के अंदर क्या होता है, कौन सा आपके राज्य के अंतर्गत मुख्यमंत्री बनेगा, है ना, ऐसे ही आप लोग देखते हैं कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा या फिर आप लोग देखते हैं कि कौन प्रधानमंत्री बनेगा। इसको चुनने में सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसकी होती है भैया जी, हमारी जनता की ही होती है। जनता जिसे चाहे सबसे ज्यादा वोट देकर क्या कर सकती है, प्रधानमंत्री के पद पर, मुख्यमंत्री के पद पर बिठा सकती है, है ना। तो ये नेता लोग जनता से वादा करते हैं कि हम आपको फ्री वाईफाई देंगे, हम आपके घर में एसी लगवा देंगे, हम आपके घर में फ्रिज लगवा देंगे, आपको क्या करेंगे, अच्छा जीवन देंगे। और जनता जिसके वादों को पसंद करती है उसे वोट देती है, और फिर जिसको सबसे ज्यादा वोट या फिर आप देखते हैं कि मत मिल जाते हैं वही मुख्य तौर पर नेता बन जाते हैं। तो देश को चलाने की जो असली पावर या फिर जो आखिरी फैसला होता है वो देश की जनता के पास ही होता है। जनता जिसे चाहे क्या कर सकती है, अपना नेता चुन सकती है या फिर उसको आ, क्या कर सकती है, नापसंद भी कर सकती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहां से हम लोग देखते हैं कि जो किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत आप देखें कि निष्पक्ष और भयमुक्त चुनाव का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। अब कोई ऐसा देश हो जहां पर यह कहा जाए कि भैया जी हमारे यहां तो लोकतंत्र है, लेकिन लोकतंत्र के अंदर आप देखें कि गड़बड़ी हो रही है, लोकतंत्र के अंतर्गत आप देखें कि जो चुनाव है वो सही तरीके से नहीं हो रहे हैं। आप दुनिया के बहुत से देशों के एग्जाम्पल देख सकते हैं, आप चीन का एग्जाम्पल देख सकते हैं, है ना, आप रशिया का एग्जाम्पल देख सकते हैं। इन देशों के अंतर्गत ये बात रखी जाती है कि भैया जी यहाँ पर भी चुनी हुई सरकार होती है और यहाँ पर वोट होते हैं, लेकिन मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि जो चुनाव होते हैं वो निष्पक्ष तरीके से नहीं होते हैं। जो नेता लोग जीत जाते हैं वो अपने फेवर में, अपनी तरफ क्या करते हैं, वोटों को बदलने की कोशिश करते हैं, अपनी पावर का दुरुपयोग करते हैं। तो जो एक असली लोकतांत्रिक देश होता है वहां पर क्या किया जाता है दोस्तों, वहां पर निष्पक्ष, बिना किसी गड़बड़ी के क्या किया जाता है, चुनाव को किया जाता है, है ना। और उसी के साथ साथ भयमुक्त चुनाव होता है। भयमुक्त चुनाव का मतलब कि भैया जी जब वोटिंग हो रही होती है तो जो नेता लोग होते हैं ना वो डरा नहीं सकते जनता को, ए भैया जी हमको ही वोट दीजिएगा वरना तुमको कर देंगे एकदम, ऐसा नहीं कर सकता कोई नेता। <laughs> आप देखिए कि कोई भी नेता मुख्य तौर पर क्या नहीं कर सकता, जनता को डरा नहीं सकता, डरा धमका कर क्या नहीं कर सकता, अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर सकता। अगर ऐसा किया जा रहा है तो फिर उस क्षेत्र के अंदर वास्तविक लोकतंत्र नहीं है, वहां पर आप देखते हैं कि सिर्फ नाम मात्र का ही लोकतंत्र स्थापित है, है ना। तो एक अच्छे लोकतांत्रिक देश के अंदर चुनाव बिना किसी गड़बड़ी के होते हैं, वहां पर जनता को डराया नहीं जाता बल्कि जनता को वादे किए जाते हैं, जनता को बताया जाता है कि हम इन इन बातों पर आपसे वोट मांग रहे हैं, अगर आप हमें चुनेंगे तो हम देश में ये ये बदलाव लाएंगे। और फिर जनता को जिनकी बातें पसंद आती हैं जनता उन्हें चुन लेती है और अपना नेता बना लेती है। अच्छा, जब देश के अंदर आप देखते हैं कि चुनाव होता है तो जो सत्ता दल होती है उसके हारने को ठीक क्या है बच्चों, ठीक ठीक संभावना हमें दिखती है। सत्ता दल का मतलब क्या होता है? सत्ता दल का मतलब है कि जो अभी देश को चला रहे हैं, जो अभी देश को चला रहे हैं, आप देखते हैं कि उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर होता है, है ना। जैसे आज के समय में अगर हम लोग देखें हमारे प्यारे भारतवर्ष के अंतर्गत जो भारतीय जनता पार्टी है, बीजेपी है, अभी वो क्या कर रही है, वो पूरे देश पर क्या करा हुआ है और उनके सबसे ज्यादा लोग जीते हुए हैं, तो पूरे देश पर भारतीय जनता पार्टी क्या करती है, लोकसभा के अंदर अपनी सरकार बनी हुई है। तो जब भी चुनाव होते हैं तो इन लोगों पर कहीं ना कहीं कठिन परिश्रम, इनकी परीक्षा ज्यादा होती है, क्योंकि इन्होंने जो काम किए गए होते हैं उन्हीं के आधार पर जनता इनको वोट दे रही होती है, है ना। तो जो सत्ता दल यानी कि जो अभी देश को चला रहे, चलाने वाले सरकार या फिर जो पार्टी होती है, उसके आप देखते हैं कि उस पर ज्यादा प्रेशर होता है कि वो सही तरीके से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किए, उनको अच्छी बातें बताए और उनको वोट अपनी तरफ दिलवाने की कोशिश करे, है ना। और आप देखते हैं कि भारत के अंदर मुख्य तौर पर समय समय पर चुनाव होते रह जाते हैं और हमारे देश के अंदर क्या होता रहता है, चुनाव के बाद भिन्न भिन्न सरकारें बदलती रहती हैं। तो जिस आ, सरकार की सबसे ज्यादा, जिस भी पार्टी होती है उसके सबसे ज्यादा वोट उन्हें मिल जाते हैं, वो देश में सरकार को बनाती है। किस तरीके से होती है आने वाले चैप्टर्स में हम उसको डिस्कस करेंगे, तो कृपया उसको घबराइए नहीं। हम लोग सिर्फ यहाँ पर अभी लोकतंत्र क्या है उसकी जो परिभाषा या फिर जो उसकी विशेषताएं हैं वो आपके सामने बता रहे हैं, ठीक है। तो लोकतांत्रिक देश के अंदर चुनाव निष्पक्ष होते हैं, बिना किसी डर के होते हैं, और उसी के साथ साथ चुनाव समय समय पर होते हैं। चुनाव के बाद जो लोग चुने गए होते हैं वो हार सकते हैं, है ना। जैसे अगर आप लोग चाइना के अंतर्गत देखें तो चाइना में एक ही पार्टी आपको दिखती है, है ना, बड़ी अजीब बात है, एक ही पार्टी वहां पर दिखती है। जैसे भारत के अंदर आप देखें, हमारे पास बीजेपी है, हमारे पास कांग्रेस है, हमारे पास बीएसपी है, हमारे पास समाजवादी पार्टी है, हमारे पास शिवसेना है, हमारे पास आम आदमी पार्टी है, हमारे पास तृणमूल कांग्रेस है, बहुत सारी पार्टियां हैं, है ना। तो जनता जिसको पसंद करती है उसको चुन लेती है, और जिसके सबसे ज्यादा साथी जीत जाते हैं वो देश में सरकार को चलाता है। कभी कांग्रेस आ जाती है, कभी बीजेपी आ जाती है। लेकिन चाइना के अंतर्गत आप देखें वहां पर एक ही पार्टी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, और वही चुनाव में खड़ी होती है, जनता को उसे ही चुनना होता है। तो क्या वहां पर लोकतंत्र कहेंगे? नहीं भाई, लोकतंत्र के अंदर चुनाव होते हैं, नई नई सरकारें, नई नई पार्टियां चुनाव में जीत कर आती हैं और वो देश को चलाती हैं। तो चाइना को हम लोग एक लोकतांत्रिक देश नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि उसमें यह विशेषता नहीं है कि वहां पर चुनाव के बाद सरकारें नहीं बदल रही हैं, ठीक है। अब जैसे यहां पर अगर आप लोग देखें दोस्तों, एग्जाम्पल हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि भैया जैसे चीन है, जैसे चीन की बात करी जाए, रूस की बात की जाए, ये जो दोष देश हैं, इन दोनों देशों के अंतर्गत आप लोग देखें कि यहां पर सिर्फ एक दलीय पार्टी है, एक दलीय। एक दलीय का मतलब क्या है कि भैया जी यहां पर मुख्य तौर पर क्या होता है, यहां पर मुख्य तौर पर एक ही पार्टी होती है, है ना। पार्टी का मतलब है दल, है ना, वो वाली पार्टी नहीं जो आप लोग बर्थडे पार्टी की बात करते हैं। तो जैसे भारत के अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारी राजनीतिक दल हैं, बीजेपी, कांग्रेस, जैसे हमने पीछे डिस्कस किया, और भारत के अंदर ये जो अलग अलग राजनीतिक दल होते हैं ये जनता से चुनाव के समय वादा करते हैं, जिसके भी वादे जनता को सबसे ज्यादा पसंद आते हैं, जनता उसे सबसे ज्यादा वोट देकर देश को चलाने की जिम्मेदारी दे देती है। ये भारत में होता है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं, और इसी वजह से भारत में चुनाव आपको लोकतंत्र दिख रहा है कि भैया जी अगर बीजेपी पसंद नहीं तो कांग्रेस ले ली, कांग्रेस पसंद नहीं है तो आम आदमी पार्टी ले ली, जनता के पास ऑप्शंस मौजूद हैं, है ना। ये एक वास्तविक लोकतांत्रिक देश में ऐसा होता है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं चाइना की, या फिर अगर हम लोग बात करते हैं रशिया की, भाई वहां पर तो सिर्फ एक ही पार्टी दिख रही है। अब जनता को ना चाहते हुए भी क्या करना पड़ता है, उसी पॉलिटिकल पार्टी को, उसी दल को चुनना पड़ जाता है। पांच साल के लिए इनको चुना, दोबारा से यही लोग कहेंगे कि हमें वोट दे दीजिए, कोई दूसरा है ही नहीं। जनता को क्या करना पड़ता है, इन्हीं लोगों को मुख्य तौर पर चुनाव में वोट देना पड़ जाता है, है ना। तो हम यहां पर देख रहे हैं, इस बात से कहीं ना कहीं बात स्पष्ट होती है कि भारत का जो लोकतंत्र है वो वास्तविकता में एक स्वतंत्र लोकतंत्र है, एक अच्छा लोकतंत्र है और एक सकारात्मक लोकतंत्र है, क्योंकि देश में चुनाव सही तरीके से हो रहे हैं, देश में चुनाव बिना किसी गड़बड़ी के हो रहे हैं, देश के अंदर चुनाव में जनता को डराया नहीं जा रहा है, और इसी वजह से ये कहा जा सकता है कि हमारे प्यारे भारतवर्ष के अंतर्गत जो लोकतंत्र है वो फल फूल रहा है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं भैया जी चीन की और रूस की, वहां पर अगर वो लोकतांत्रिक अपने आप को कह रहे हैं तो मात्र वो क्या है दोस्तों, नाम मात्र के लोकतांत्रिक हैं, असलियत में लोकतांत्रिक थोड़ी है। अगर असलियत में लोकतांत्रिक होते तो वहां पर आप देखें कि बहुत सारे राजनीतिक दल होते और इन सभी अलग अलग राजनीतिक दलों के बीच में चुनाव होते, है ना। तो ये कुछ विशेषताएं हमने लोकतांत्रिक, ये जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनके संदर्भ में आप सभी के सामने रखी हैं।
अब यहां पर एक शब्द आप सभी के सामने डिस्कस किया जाएगा और बहुत ही महत्वपूर्ण ये हमारा बिंदु होगा, इसको समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है। लिखा है कि वयस्क नागरिक के पास एक वोट देने का अधिकार होना चाहिए, है ना। अब अगर आप लोग भारत के अंतर्गत देखें, जैसे हमारे भारत के अंतर्गत कौन वोट कर सकता है, आप में से जो अधिकतर बच्चे होंगे आप सभी 18 साल से छोटे ही हैं। भारत के अंदर अगर कोई भी व्यक्ति क्या है दोस्तों, वयस्क है, वयस्क का मतलब क्या होता है, अडल्ट है, 18 साल से बड़ा है। अब चाहे आप पुरुष हो, महिला हो या फिर आप तीसरे लिंग से संबंधित हो, है ना, आप भारत के अंदर रहते हैं, भारत के नागरिक हैं, भारत में अगर आपका जन्म हुआ है, भारत की नागरिकता अगर आप रखते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, देश के चुनाव में भाग ले सकते हैं, आप अपना वोट दे सकते हैं। इसे ही क्या क्या कहा जाता है, इसे ही हम लोग सार्वभौमिक, ध्यान से सुनिएगा, सार्वभौमिक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार भी कहा जाता है, है ना, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसका मतलब क्या हुआ, सभी को। सार्वभौमिक का मतलब क्या हुआ, सभी को। वयस्क का मतलब क्या है, 18 साल से बड़े, और मताधिकार का मतलब क्या है, वोट के। भैया सभी 18 साल से बड़े जो लोग हैं उनको वोट देने का अधिकार भारत में दिया गया। अगर आप भारत के रहने वाले नागरिक हैं तो देश के चुनाव में आप वोट दे सकते हैं। क्या कोई आपसे कहेगा कि नहीं नहीं तुम तो उस धर्म को मानने वाले हो, तुम्हें वोट देने का अधिकार नहीं है, नहीं तुम तो पंजाबी बोलते हो, तुम वोट नहीं दे सकते। अरे नहीं भाई, तुम तो दक्षिण भारत में रहते हो, तुम्हें वोट देने का अधिकार नहीं है। क्या ऐसा आप होते हुए देखते हैं? नहीं। आप किसी भी धर्म, जाति, भाषा, लिंग या समुदाय से संबंधित हो, अगर आप भारत में रह रहे हैं, भारत के नागरिक हैं, 18 साल से बड़े हैं, तो आपको देश के अंदर चुनाव में भाग लेने का अधिकार मिलेगा। आप अपने नेता को चुन सकते हैं और आप देश के शासन में योगदान दे सकते हैं। आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपके क्षेत्र पर कौन शासन करेगा, ठीक है। और आप देखते हैं कि हमारे यहां पर जो हर एक वोट होता है उसकी कीमत आप क्या देखते हैं, समान होती है। जैसे आप देखिए, ये भी कितनी अच्छी बात है, हमारे देश के अंदर अगर आप लोग देखें कि हमारे देश के अंदर जब चुनाव होते हैं तो हर एक वोट की कीमत एक मानी जाती है। जैसे अगर आप लोग देखें कि यहाँ पर एक व्यक्ति हैं, ये हमारे एक अंकल जी हैं, ये वोट देने के लिए गए, अगर इन्होंने अपना एक वोट दिया तो उसकी क्या गिनती की जाएगी, उसकी एक गिनती की जाएगी। दुनिया के कुछ ऐसे देश होते हैं जहां पर क्या किया जाता है, जहां पर वोटों की गिनती को दो तीन भी किया जाता है, लेकिन भारत एक ऐसा देश है जहां पर हर एक व्यक्ति, चाहे आप अमीर हो, चाहे आप गरीब हो, चाहे आप महिला हो या फिर पुरुष हो, सभी को समान माना गया है और सभी के वोटों का जो मूल्य है वो समान माना गया है। सब व्यक्ति जब वोट देने जाएंगे, अगर मैं वोट देने जाऊंगा, कोई और व्यक्ति वोट देने जाएगा, तो उनका वो मूल्य एक ही होगा, एक वोट को एक ही वैल्यू दी जाती है, है ना। तो ये भारत के अंतर्गत आप देखते हैं कि बहुत ही जबरदस्त बातचीत हमें दिखती है, ठीक है। अब यहां पर हम लोगों ने यह तो डिस्कस किया कि जो हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था है वो बहुत अच्छी है। लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत जनता के पास अधिकार होता है। लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत क्या करती है, जनता अपने में से ही कुछ लोगों को चुनकर भेजती है और ये जो चुने हुए लोग होते हैं ये देश पर शासन करते हैं। लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत अगर जनता को क्या होता है दोस्तों, आप लोग देखते हैं कि कोई काम पसंद नहीं आता तो वो अपनी सरकार या फिर नेता लोगों के खिलाफ बात कर सकती है और नेता लोग जो हैं उनको जनता की बातों को मानना पड़ता है। ये बात हमने देखी।
अब यहां से हम लोग डिस्कस करेंगे कि मुख्य तौर पर ये जो हमारा लोकतंत्र है ना, ये लोकतंत्र में बहुत सारी अच्छी बातें हैं, लेकिन क्या ये ये पूरे तौर पर सबसे बढ़िया है? देखिए, कोई भी चीज पूरे तौर पर बढ़िया नहीं होती। तो यहां पर हम लोग लोकतंत्र के विरोध में कुछ तर्क देखेंगे। तर्क का मतलब बातें, लोकतंत्र के खिलाफ या फिर लोकतंत्र में जो कमियां हैं ना, उनको हम लोग यहां पर डिस्कस करने की कोशिश आप सभी के सामने एक एक कर कर करने वाले हैं कि कुछ ना कुछ तो कमियां या फिर कुछ ना कुछ तो खामियां हमारे लोकतांत्रिक स्वरूप में या फिर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के अंतर्गत रही होंगी। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि लोकतंत्र के अंदर नेतृत्व बदलने से अस्थिरता पैदा हो जाती है। इसका मतलब क्या है कि भैया जी देखिए कि पांच साल के लिए मान लीजिए कि चुनाव हुए और पांच साल के बाद एक पार्टी बीजेपी आ गई, मान लीजिए पांच साल चुनाव हुए और पांच साल के लिए बीजेपी आ गई, फिर पांच साल बाद दोबारा चुनाव हुए तो कोई और पार्टी आ गई। तो इससे क्या होता है कि जो देश को चलाने वाले नेता लोग होते हैं वो बदलते रहते हैं, जिससे अस्थिरता आती है, जिससे आप देखते हैं कि ठहराव नहीं आता। अब किसी नेता ने या फिर किसी समूह ने कोई काम शुरू किया, उन्होंने कोई मेट्रो बनाई, किसी ने कोई सड़क बनाई, दूसरे लोग आ गए, उनको कहेंगे कि नहीं नहीं ये अच्छा प्लान नहीं, हम नया प्लान लेकर आएंगे। तो जब आप देखते हैं कि सरकारें बदलती रहती हैं, लोकतंत्र के बारे में सबसे पहली कमी यहां पर अगर हम लोग देखें कि जब जब नए नए लोग आते रहते हैं तो नए नए लोगों के आ जाने से अस्थिरता का खतरा बना रहता है, है ना। काम के पूरे होने पर आप देखते हैं कि कहीं ना कहीं समस्या हो सकती है कि एक सरकार ने या फिर एक जो समूह आए उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने आ, किसी तरीके से सड़क को बनाया, फिर अगर पांच साल बाद कोई नई सरकार आई तो उनको पसंद आया कि ये सड़क वाला बनाने का अच्छा तरीका नहीं है, हम फ्लाईओवर की तरफ से लेके जाएंगे। तो उससे आप लोग देखते हैं कि कहीं ना कहीं अस्थिरता का खतरा बना रहता है, काम के पूरा ना होने का खतरा लोकतांत्रिक देशों के अंतर्गत बन, बना रह सकता है। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि लोकतंत्र के अंदर ना प्रतिस्पर्धा बनी रहती है और सत्ता, सत्ता का मतलब क्या होता है, देश को चलाने की पावर, है ना। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, सत्ता का मतलब होता है देश को चलाने की शक्ति। अब हमारे देश के अंदर देखिए भैया जी, हर राजनीतिक दल हमारे देश में आप देखें कि हर नेता जो व्यक्ति है वो क्या चाहता है कि भैया मुझे सबसे ज्यादा वोट मिल जाए, और इन सभी की बस यही प्राथमिकता होती है। जनता की समस्याओं को ये कम क्या करते हैं, सुलझाने की कोशिश करते हैं। लोकतंत्र की कुछ गलतियां डिस्कस कर रहे हैं और इसमें दूसरे नंबर पर जो गलती हमें दिख रही है वो है कि लोकतांत्रिक देशों के अंतर्गत जो समूह होते हैं, जो नेता लोग होते हैं, उनकी बस यही चाहत होती है कि बस किसी भी तरीके से ना मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, मैं क्या बन जाऊं, मुख्यमंत्री बन जाऊं, मैं अपने इलाके का विधायक बन जाऊं। बस वो क्या करते हैं, एक दूसरे से कंपटीशन करते रहते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करते रहते हैं और जनता की जो समस्याएं हैं उसकी तरफ ध्यान नहीं देते। ये भी लोकतंत्र की आपको क्या दिखती है दोस्तों, एक बहुत बड़ी कमी दिखती है कि एक दूसरे के साथ कंपटीशन करते हैं और ये एक अच्छा कंपटीशन नहीं होता। जनता की समस्याओं को सुलझाने की बजाय एक दूसरे की टांग खिंचाई की जाती है और जनता को क्या किया जाता है, कहीं ना कहीं असली मुद्दों पर बात ना कराकर घुमाया जाता है और सिर्फ देश को चलाने की जो पावर है उस पर कब्जा करने की कोशिश की जाती है, जो लोकतंत्र की एक कमी, एक और कमी हमें दिखाती है, है ना।
और लोकतांत्रिक देश के अंतर्गत अगर हम लोग देखें दोस्तों कि जिस देश के अंदर हम लोग देखते हैं कि भैया लोकतंत्र होता है, वहां पर मुख्य तौर पर हमें एक और चीज दिख जाती है, वो क्या दोस्तों कि मुख्य तौर पर हम लोग गलत व्यक्ति का चुनाव कर सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि जो गलत व्यक्ति है उसको चुन लिया जाए, है ना। बहुत बार ऐसा होता हुआ देखा है। और भारत के लोकतांत्रिक स्वरूप में अगर हम लोग देखें, ये बात तो है कि अगर एक बार वोट हो जाते हैं, एक बार चुनाव हो जाते हैं, तो उसके बाद नेता तो दिखते ही नहीं है, है ना। एक बार चुनाव हो गए, चुनाव से पहले तो नेताजी कह रहे हैं हाँ हाँ अरे माई माई हमें ही वोट देना। चुनाव हो जाने के बाद वो कौन माई, वो तो आपके घर पर ही नहीं आते, है ना। देखिए लोकतांत्रिक देशों के अंदर क्या होता है, भारत के संदर्भ में अगर हम लोग देखें कि जब भी चुनाव हो रहे होते हैं तो उससे पहले मुख्य तौर पर क्या किया जाता है, बहुत ही लुभावने वादे जनता से किए जाते हैं। आप मुझे ही चुनना, मैं फ्री वाईफाई लगवा दूंगा, आप मुझे ही चुनना, मैं मैं आपके इलाके के अंदर अस्पताल बनाऊंगा, आप मुझे ही चुनना, मैं इलाके के अंदर सड़क को मजबूत करूंगा। अब जनता को इसके वादे पसंद आए इस व्यक्ति के, और इस वादों को पसंद आ जाने के बाद सभी जनता ने इसको सबसे ज्यादा वोट दे दिए। अब भाई ये व्यक्ति जीत जीत गया और जीतने के बाद नेता बन गया इलाके का, लेकिन जीतने के बाद फिर ये पांच सालों के लिए गायब हो गया, फिर कभी इलाके के अंतर्गत नहीं आया। तो आप देखते हैं कि हाँ, लोकतंत्र के अंदर गलत व्यक्ति का चुनाव होने की संभावना हो जाती है, जनता से गलती हो सकती है, है ना, क्योंकि जनता मासूम है, है ना। अधिकतर हमारे देश के अंदर जो लोग हैं वो कम पढ़े लिखे हैं, तो जनता लुभावनी बातों में आ जाती है और गलत व्यक्ति का चुनाव हो सकता है और फिर ये गलत व्यक्ति देश के शासन को प्रभावित करता है। तो लोकतंत्र में गलत व्यक्ति के पास शक्तियां आ सकती हैं और ये आपको दिखता है कि लोकतंत्र की एक और बहुत बड़ी कमी हमें दिखती है, है ना। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक जो सरकारें होती हैं उसके अंतर्गत जो निर्णय लिए जाते हैं उनमें बहुत बड़ा समय लगता है, है ना। बहुत बड़ा समय का मतलब क्या होता है, आप लोगों ने सुना होगा, अरे भैया जी सरकारी काम ना बहुत समय लेकर होता है, है ना। आपने देखा होगा कि बहुत सारी आपके इलाकों के अंतर्गत अगर कोई सरकारी बिल्डिंग बन रही होगी, कोई सड़क बन रही होगी, और उसी के साथ साथ आप लोग देखते हैं कि कहीं कोई स्कूल बन रहा होगा, तो मुख्य तौर पर उसमें बहुत समय लग जाता है। जैसे दिल्ली की अगर बात की जाए तो मुख्य तौर पर आप देखें कि बहुत से अगर सरकार किसी प्राइवेट कंपनी को कोई प्रोजेक्ट देती है तो वो प्राइवेट कंपनी जल्दी बना देती है किसी बिल्डिंग को या सड़क को, है ना। लेकिन अगर आप लोग देखें कि जब सरकार के द्वारा बनाया जा रहा होता है तो उसमें बहुत ज्यादा समय लग जाता है, है ना। आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक जो सरकारें होती हैं, लोकतांत्रिक जो काम होते हैं, उसमें आप लोग देखते हैं कि वो बहुत ही धीमी गति से होते हैं। और ये भी क्या है कि ये भी मुख्य तौर पर क्या है, लोकतांत्रिक स्वरूप की एक ना एक कमी है। काम बहुत धीमी धीमी गति से होता है। क्यों होता है धीमी गति से? क्योंकि हर एक चीज पर डिस्कशन होता है। क्या हमें सड़क बनानी है, इस पर फिर सभी लोग बैठेंगे, नेता लोग मीटिंग करेंगे, फिर एक दूसरे से बात करेंगे कि सड़क बनाएंगे, हाँ बनानी चाहिए, कितना खर्चा आएगा, कहाँ से पैसा आएगा, तो हर एक चीज डिस्कशन कर कर ली जाती है, है ना। आप देखते हैं क्योंकि हर एक चीज में कोई राजा तो है नहीं कि अपने हिसाब से फैसला दे दे, हर एक चीज डिस्कशन कर कर की जाती है। इसीलिए आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक सरकार के अंतर्गत मुख्य तौर पर क्या होता है, काम जो होता है वो बहुत धीमी धीमी गति से आपको होता हुआ दिखता है। और लोकतंत्र के अंदर आप लोग देखते हैं कि कई लो, लोगों की सहमति लेनी पड़ती है, है ना। हर एक चीज के लिए क्या करना पड़ता है, आप देखते हैं कि सहमति की जरूरत होती है। मान लीजिए कि अगर देश में कोई नया कानून बनना है।
तो सभी नेता लोग बनेंगे। अब कानून को बनाने के लिए इनकी मीटिंग होगी, जिससे आप देखते हैं कि अगर कोई एकदम से कोई आपदा आ गई, कहीं बाहर से अगर आप देखें कि अटैक हो जाता है देश के ऊपर, तो उसके अंतर्गत आप देखते हैं कि पहले मीटिंग ली जाती है और उसके बाद फिर आप देखते हैं कि फैसला लिया जाता है, जिससे कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि जो समस्या है उसका जल्दी से निपटारा होना कहीं ना कहीं आपको दिखता है कि उसमें अवरोध हमें दिख सकता है। तो ये कुछ लोकतंत्र के संदर्भ में हमें क्या दिखता है दोस्तों, कमजोर बातें दिख जाती हैं। उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं कि लोकतंत्र के अंदर कई बार गलत फैसले भी ले लिए जाते हैं। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि लोकतांत्रिक जो सरकारें होती हैं वो कुछ ऐसे कानून बना देती हैं जिससे क्या हो जाता है दोस्तों, जिससे जो जनता होती है वो पसंद नहीं करती है। जैसे भारत के अंदर अगर आपने देखा होगा, काफी समय पहले, लगभग एक डेढ़ साल पहले भारत के अंदर कानून, कृषि कानून आया था। कानून जो था एक बनाया गया था, कुछ नए कानून बनाए गए थे भारत की खेती को लेकर, जिसे हमारे किसानों ने पसंद नहीं किया था और किसान लोग आ गए थे और उन्होंने उसका विरोध किया। तो बहुत बार ये देखा जाता है कि लोकतांत्रिक सरकारें जो होती हैं वो जनता की लिए जो कानून बनाने वाली होती हैं उसमें जनता की भलाई के उतने ज़्यादा आप देखते हैं कि ध्यान की तरफ नहीं दिया जाता। तो बहुत बार आप क्या देखते हैं कि गलत फैसले भी जो हमारी लोकतांत्रिक सरकारें होती हैं वो जनता के लिए ले लेती हैं जो जनता को पसंद नहीं आते। उसी के साथ साथ जो ये चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, प्रतिनिधि का मतलब ये जो चुने हुए हमारे नेता लोग होते हैं ना दोस्तों, आप देखते हैं कि ये जनता की समस्याओं को जानते ही नहीं है, उनको कुछ लेना देना ही नहीं होता। बस खड़े हो गए, भाषण दे दिया एक बार, मुझे वोट दे दो, तुम्हारे घर में हर चीज़ बढ़िया कर दूंगा, इलाके में हर चीज़ बढ़िया कर दूंगा। चुनाव जीतने के बाद फिर वो व्यक्ति गायब हो जाता है। जनता की जो असली परेशानियां हैं उनकी तरफ आप देखते हैं कि इन नेता लोगों का या फिर प्रतिनिधियों का वास्तविक ध्यान नहीं होता है और उनको जनता के वोट मिल जाने के बाद उनसे कोई लेना देना नहीं होता, फिर तो वो जनता की तरफ देखते भी नहीं है। ये भी लोकतंत्र की एक बहुत बड़ी कमी हमें दिखती है। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि चुनाव के अंदर क्या दिख जाता है, चुनावी भ्रष्टाचार आपको होता हुआ दिख जाता है। यानी कि जब वोट हो रहे होते हैं, जब चुनाव हो रहा होता है, तो जनता को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए गलत गलत तरीके अपनाए जाते हैं। आपको पता है कि पैसा देकर लोगों से कहा जाता है कि भैया जी ये ले लीजिए पैसा, हमको वोट दे दीजिएगा। बहुत बार आपने देखा होगा कि पैसे दिए जाते हैं, कुछ उपहार दिए जाते हैं, है ना, यानी कुछ तोहफे दे दिए जाते हैं कि आप टीवी ले लीजिए, मिक्सी ले लीजिए, साइकिल ले लीजिए, हमें वोट दीजिए। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि मदिरा, यानी कि आप देखते हैं कि जो ड्रिंक्स होती हैं वो लोगों को दे दी जाती हैं वोट प्राप्त करने के लिए। ये लोकतंत्र को कमजोर करती है और ये लोकतंत्र की कमी है कि एक व्यक्ति अपने वोट को बेच सकता है, है ना। आपको देखते हैं कि एक व्यक्ति एक साधारण सी चीज के ऊपर अपने वोट को बेच सकता है और जो चालाक लोग होते हैं वो उसका फायदा उठा लेते हैं और फिर वो देश के शासन में आ जाते हैं। तो ये लोकतंत्र की एक कमी हमें बड़े स्तर पर दिखती है कि लोकतंत्र में चुनाव जीतने के लिए क्या हो जाता है कि नेता लोग अपने अपने चुनाव जीतने के लिए गलत गलत तरीकों को अपनाते हैं, जिससे कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार यानी कि गलत चीज पैदा होती हुई हमें दिख जाती है। उसी के साथ साथ जो साधारण लोग होते हैं, हमने बताया ना जैसे हमारे देश के अंतर्गत मुख्य तौर पर अगर आप लोग देखें, भारत की जनता जन, जनता जो है वो मासूम है।
है ना। अधिकतर जो हमारे देश के अंदर रहने वाले लोग हैं वो अपने अधिकारों के बारे में जानते नहीं हैं, वो अधिकतर अनपढ़ हैं या फिर आपको दिखता है कि अपने अधिकारों के बारे में जानकारी नहीं रखते हैं। तो ये जो नेता लोग होते हैं कुछ चिकनी चुपड़ी बातों में अपने इन मासूम लोगों को ले आते हैं और अपने वोट को प्राप्त कर लेते हैं और उसके बाद फिर उनकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। तो जनता पूरे तौर पर आपको दिखता है कि साधारण है, मासूम है और उसको ज़्यादा समझदारी नहीं है, तो समुदाय की भलाई के फैसले जनता उतने बड़े स्तर पर नहीं ले सकती है, है ना। और ये नेता लोग उसी मासूमियत का फायदा उठा लेते हैं। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि लोकतंत्र की जो निर्णय प्रक्रिया है उसमें शामिल नहीं करना चाहिए, है ना। आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर देश के अंदर क्या हुआ, आप सभी को पता है कि देश के अंदर चुनाव हुए, देश के अंदर चुनाव हुए और चुनाव हो जाने के बाद अब हमारे नेता लोग जीत गए। अब ये जो नेता लोग जीते इनका क्या काम है कि भैया जी देश में कोई भी कानून बनेगा तो ये नेता लोग ही बनाएंगे। ऐसे ही देश में कोई पुराना कानून है, उस कानून में कोई बदलाव करना है तो वो भी क्या होगा, वही वो भी क्या होता है दोस्तों, आपको दिखता है कि वो भी नेता लोग ही करते हैं। जनता का क्या काम रहा, जनता ने तो सिर्फ एक ही बार वोट दिया। तो कहीं ना कहीं यहां पर यह भी बात बताई जाती है कि लोकतंत्र के अंदर यह भी कामी, कमी है कि जनता सिर्फ एक ही बार क्या करती है, अपना योगदान देती है। पांच साल में एक बार चुनाव हुआ, आपने एक बार वोट दे दिया, उसके बाद नेता लोग आ गए, अब ये देश को चला रहे हैं, आपकी क्या भागीदारी रही, आपकी भागीदारी का सिर्फ एक बार है। तो लोकतंत्र में क्या हो, जनता की मुख्य तौर पर ज्यादा सहभागिता नहीं होती। ये भी एक आपको क्या दिखता है, इसका, इसके विरोध में तर्क दिखता है कि लोकतंत्र के शासनिक तंत्र में कुछ ये हमें गलतियां पूरे तौर पर दिखती हैं। तो यहां तक दोस्तों हमने मुख्य तौर पर क्या किया, अपनी आज की क्लास से संबंधित इन सभी बातों को आप सभी के समक्ष रखा और हमने किन किन बातों को आप सभी के साथ डिस्कस किया है इसको एक बार हम लोग क्विकली क्या कर लेते हैं, समझने की कोशिश कर लेते हैं। हमने आप सभी के साथ मुख्य तौर पर लोकतंत्र क्या है आपने आज के इस क्लास में ये देखा, लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है उसको हमने आप सभी के सामने देखा कि जब जनता के द्वारा, जब क्या करती है जनता अपने में से ही कुछ लोगों को चुनकर भेजती है देश पे शासन करने के लिए, उसे ही हम लोग लो, क्या कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं। लोकतंत्र की क्या क्या विशेषताएं थी उनको हमने देखा और लोकतंत्र के विरोध में क्या क्या बातें हैं उसको हमने समझा। और शासन करने के जो अलग अलग हमारे तंत्र थे, लोकतंत्र हुआ, सैन्य तंत्र हुआ, उसी के साथ आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर तानाशाही हुई, और इनको हमने बहुत अच्छे तरीके से आप सभी के साथ हमने क्या किया दोस्तों, डिस्कस किया। चलिए अब हम लोग आप सभी को लेके चलेंगे कहां पर, अब हम लोग आप सभी को लेके चलेंगे क्विज की ओर कि भैया जो भी चीजें पढ़ी हैं उससे रिलेटेड कुछ सवाल तो कर लें, करें कि नहीं करें। जी हाँ, तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस आपके सामने हैं और आपको क्या करना है दोस्तों, उनके आंसर्स को एक एक कर कर कमेंट्स के अंदर अपने सामने पेश कर देना है। तो सवाल है कि जिस शासन प्रणाली में शासकों का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है उसे क्या कहा जाता है। किसी देश के अंदर देश को चलाने का ऐसा तरीका जहां पर देश की जनता ही क्या करती है, अपने में से कुछ लोगों को नेता बनाकर भेजती है देश को चलाने के लिए, उनको क्या कहा जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है। अधिनायक तंत्र, राजतंत्र, लोकतंत्र या फिर कुलीन तंत्र। एक बहुत अच्छा सवाल है और जल्दी से आपको क्या करना है दोस्तों, बिना किसी समय को व्यर्थ करे हुए इसके आंसर को पेश कर देना। जल्दी बताइए कि जिस शासन प्रणाली में शासकों का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और आपके पेपर के अंतर्गत आप देखते हैं कि इस प्रश्न को बहुत ही बार पूछा गया है। ठीक है, तो सवाल है कि जिस शासन प्रणाली में जो देश की जनता होती है, है ना, वो क्या करती है दोस्तों, चुनाव में भाग लेती है और देश की जनता के द्वारा ही देश के शासक यानी कि नेता लोगों को चुना जाता है, उसको हम लोग लोकतंत्र कहते हैं, है ना। आप सभी को पता है कि लोकतंत्र के अंदर चुनाव होते हैं और लोकतंत्र के अंदर चुनाव होते हैं तो जनता उन चुनावों में भाग लेती है और जनता के द्वारा ही क्या किया जाता है, अपने प्रतिनिधि या फिर नेता लोग चुने जाते हैं और यही नेता लोग क्या होते हैं, देश को चलाने का काम करते हैं और ये हमें लोकतंत्र यानी कि democracy में होता हुआ दिखता है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि तानाशाही सरकार निम्नलिखित में से किस देश में पाई जा, जाती है, है ना। इनमें से वो कौन सा देश है जहां पर हमें आज के समय में अगर हम लोग देखें तो हमें तानाशाही सरकार दिख जाती है या फिर अधिनायकवाद या फिर डिक्टेटरशिप के भैया जी एक ही व्यक्ति का शासन है और आप उसके खिलाफ बोल नहीं सकते हैं। ठीक है, चार ऑप्शंस हैं, उत्तर कोरिया, भारत, रूस या फिर नेपाल। जल्दी से आपको क्या कर देना है दोस्तों, अपने आंसर को प्रस्तुत कर देना है। तो जल्दी बताइए इनमें से किस देश के अंदर आप लोग देखते हैं कि तानाशाही की सरकार हमें दिख जाती है। ठीक है, जल्दी बताइए, ए बी सी डी चार ऑप्शंस आपके सामने है और आपको जल्दी से अपने आंसर को पेश करना है। तो हम देखते हैं कि दोस्तों हमारा जो प्यारा भारत है, भारत के अंदर तो हमें क्या दिखता है दोस्तों, भारत के अंदर हमें लोकतंत्र दिख रहा है, जनता के बीच चुनाव होते हैं, जनता अपने में से ही लोगों को चुनकर भेजती है। रूस के अंतर्गत भी चुनाव होता हुआ दिख रहा है, यहाँ पर भी लोकतंत्र है लेकिन सकारात्मक लोकतंत्र नहीं है, यहाँ पर सिर्फ एक ही पार्टी है, तो लोकतंत्र तो रूस के अंदर भी है। नेपाल के अंदर भी लोकतंत्र दिखता है। उत्तर उत्तरी कोरिया, जैसे हम लोग नॉर्थ कोरिया कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमें क्या दिखती है, तानाशाही सरकार दिखती है। किम जोंग उन कर कर एक व्यक्ति है, वो इस देश का क्या है दोस्तों, तानाशाह या फिर डिक्टेटर बना हुआ है। ऑप्शन ए हमारा क्या बनता है दोस्तों, बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल आपके सामने है, पूछा जा रहा है कि विश्व के अधिकतर देशों में कौन सी शासन व्यवस्था कायम है, यानी कि अगर आज के समय में हम लोग देखें कि दुनिया के अधिकतर देशों में हमें किस प्रकार की शासन व्यवस्था देखने को मिलती है, राजतंत्र है, लोकतंत्र है, कबीलाई तंत्र है, यानी कि अभी भी कबीलों में बटे हुए हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और आपको जल्दी से सही ऑप्शन के आंसर को पेश करना है। जल्दी बताइए दोस्तों कि विश्व के अधिकतर देशों में कौन सी शासन व्यवस्था कायम है। राजतंत्र दिखती है आज के समय में, लोकतंत्र दिखता है, कबीलाई तंत्र दिखता है। चार ऑप्शंस हैं और आपको जल्दी से अपने आंसर को क्या करना है दोस्तों, हमारे साथ शेयर करना है। चलिए ए बी सी डी चार ऑप्शंस, और देखते हैं दोस्तों कि दुनिया के जो हमारे अधिकतर देश हैं वहां पर अगर आप लोग आज के समय में देखें कि वहां पर किस तरीके से देश पे शासन किया जाता है या फिर देश को चलाया जाता है, तो हमें लोकतंत्र दिखता है। वर्तमान समय में अगर हम लोग देखें, आज के समय में हमें दुनिया के अधिकतर देशों में लोकतंत्र दिखता है। आज से अगर आप लोग क्या कर लेते, 500 साल पीछे चले जाएंगे तो भैया जी आपको सिर्फ राजतंत्र राजतंत्र ही दिखेगा, राजा हुआ करते थे। लेकिन अब चीजें बदल चुकी हैं, अब राजाओं का राज चला गया, लोगों का शासन है। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है। अगला सवाल है, कि भारत में चुनाव का संचालन इनमें से कौन करता है। भारत के अंदर जो आप देखते हैं ना, हमने आपको बताया कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है क्योंकि यहाँ पर चुनाव होते हैं, चुनाव होते हैं। भैया जी चुनाव कराने की जिम्मेदारी किसके पास है? जैसे आपके एग्जाम होते हैं, आपके हर साल एग्जाम होते हैं, आपके एग्जाम कराने की जिम्मेदारी आपके बोर्ड की होती है। सीबीएसई बोर्ड की होगी, अगर आप यूपी बोर्ड से हैं तो यूपी बोर्ड की होगी, बिहार से हैं तो बिहार बोर्ड की होगी, जिस भी स्टेट से आप आ रहे हैं तो आपके स्टेट बोर्ड की होगी। ऐसे ही देश के अंदर चुनाव कराने की जिम्मेदारी किसकी है? देश के राष्ट्रपति कराते हैं, देश के प्रधानमंत्री कराते हैं, देश का चुनाव आयोग कराता है, या फिर देश के विधि मंत्री जो कानून बनाने वाले मंत्री होते हैं वो करते हैं। चार सवाल हैं, एक सवाल है उसके चार ऑप्शन हैं, ए बी सी डी। जल्दी बताइए दोस्तों कि इनमें से कौन आपको लगता है कि देश में हमारा जो चुनाव है उसको कराने की जिम्मेदारी किसको दी गई है, है ना। आसान सवाल है और आप सभी को पता है कि हमारे देश के अंदर मुख्य तौर पर जो हमारा चुनाव आयोग है इसी को ये जिम्मेदारी दी गई है कि क्या किया जाए, चुनाव देश के अंदर पूरे तौर पर कैसे हो, निष्पक्ष हो, यानी कि किसी गड़बड़ी के साथ ना हो, है ना। और क्या हो दोस्तों कि चुनाव निष्पक्ष हो और इसमें किसी प्रकार से जनता को क्या ना कराया जाए, डराया ना जाए, भयमुक्त चुनाव होने चाहिए, बिना किसी डर के चुनाव को कराया जाए। तो चुनाव कराने की जिम्मेदारी, निष्पक्ष चुनाव कराने की जिम्मेदारी, जनता को बिना डर के चुनाव कराने की जिम्मेदारी हमारे चुनाव आयोग की होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके सामने है, पूछा जा रहा है कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के बाद होता है, यानी कि हम राष्ट्रपति को कितने चुनाव के बाद, कितने सालों के बाद हमारे देश में नए नए राष्ट्रपति आपको दिखते हैं। अच्छा सवाल है, आसान सवाल है, तो आपको जल्दी से आंसर देना होगा कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव हम कितने वर्षों के अंतराल के बाद होते हुए दिखते हैं। तीन साल के लिए आते हैं, चार साल के लिए, पांच साल के लिए, या फिर छह साल के लिए। जल्दी बताइए। बहुत ही अच्छा सवाल आपके सामने यहाँ पर रखा गया है कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के बाद आप देखते हैं कि किया जाता है। ए बी सी डी चार ऑप्शंस हैं और यहाँ पर जो हमारा सही ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कि भारत में हर पाँच साल के लिए राष्ट्रपति आते हैं, फिर दोबारा चुनाव होते हैं, अगर वो जीत जाते हैं तो वो राष्ट्रपति बन सकते हैं, है ना। तो पाँच साल के लिए आप देखते हैं कि भारत में किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाया जाता है और उसके बाद पाँच साल हो जाने के बाद दोबारा से देश के अंतर्गत चुनाव को किया जाता है। ठीक है, अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सी लोकतंत्र की विशेषता नहीं है। इनमें से कौन सी बात है जो लोकतंत्र की विशेषता नहीं दे रही है, ये आपको क्या करना है दोस्तों, हमारे साथ डिस्कस करना है। इनमें से वो क्या चीज़ है जो लोकतंत्र की विशेषता नहीं है। लोकतंत्र जनता का राज है, संसद सेना के अधीन होती है, लोकतंत्र में शासक जनता के द्वारा चुने जाते हैं, लोकतंत्र में चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होते हैं। ठीक है, तो इनमें से वो कौन सी बात है जो लोकतंत्र की विशेषता नहीं है। चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से पढ़िए और कमेंट में अपने आंसर को बताइए कि इनमें से वो कौन सी बिंदु है जो आपको दिखता है कि वो लोकतंत्र की विशेषता नहीं है। ठीक है, जल्दी बताइए दोस्तों। तो अगर हम लोग देखें कि लोकतंत्र के अंदर क्या होता है, किसका किसके पास पावर होती है, जनता के पास पावर होती है, तो ये बात तो बिल्कुल सही है, हमें तो जो नहीं है वो देखनी है। उसके बाद लोकतंत्र के अंदर शासक जो होता है वो जनता के द्वारा चुने जाते हैं। हाँ, देश के अंदर नेता लोग कौन चुनते हैं लोकतांत्रिक देशों में, देश की जनता चुनती है, तो ये बात भी सही है। उसके बाद लोकतंत्र में चुनाव स्वतंत्र होते हैं। जी हाँ, किसी भी लोकतांत्रिक देश के अंदर चुनाव आज़ादी के साथ होंगे, बिना किसी गड़बड़ी के होंगे और उसमें पूरी निष्पक्षता होगी।
संसद के अधीन, यानी कि देश की हमारे जो संसद होती है, विधायिका होती है, उसके अधीन सेना होती है, ऐसा नहीं होता। लोकतांत्रिक देश के अंदर सेना स्वतंत्र आपको दिखती है। तो आपका ऑप्शन बी क्या है दोस्तों, यहाँ पर सही बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके सामने है। अब यहाँ से हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं आपके होमवर्क के क्वेश्चंस के लिए। तो आपके जितने भी होमवर्क के क्वेश्चंस हैं वो आपको कहाँ पर मिलेंगे, हमारे जो pw App है दोस्तों, वहाँ पर आप लोग इस चैप्टर का ये जो हमने लेक्चर नंबर वन किया है ना, इससे रिलेटेड आपके बहुत सारे हमने होमवर्क के क्वेश्चंस को तैयार किया है। तो वहाँ से आप लोग अपने होमवर्क के क्वेश्चंस को देख लीजिएगा, इन क्वेश्चंस को कीजिएगा और अपने आप को पेपर के संदर्भ में पूरे तौर पर मजबूती के साथ आगे बढ़ाइएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। अब आप सभी को लेके चलते हैं किस तरफ दोस्तों, धन्यवाद की तरफ। तो ये तो हमारी आज की क्लास रही जिसके अंतर्गत हमने आप सभी के साथ लेक्चर नंबर वन को किया है। अब ये जो हमारा लोकतंत्र क्या लोकतंत्र क्यों जो है, इसका लेक्चर नंबर टू हम लोग आपके साथ अपनी नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत करेंगे और इस चैप्टर की बहुत सारी और गहराई वाली जो बातें हैं उसको हम लोग आप सभी के साथ अपनी नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। तो आशा है कि हमारी आज की ये जो क्लास हुई है ये आप सभी के लिए बहुत ही लाभदायक रही होगी। आप लोगों से मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत और उसके अंदर लोकतंत्र क्या लोकतंत्र क्यों, इसका लेक्चर नंबर टू डिस्कस करेंगे। ठीक है, और उसके अंतर्गत लोकतंत्र के पक्ष में कुछ और बातें होंगी, कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों को डिस्कस करेंगे। आशा है कि आपको हमारी क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे अपने साथियों के साथ, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। हमारी क्लास आपको पता है कि दोस्तों हर सप्ताह होती रहती है, तो इसको ज़रूर आप लोग अटेंड करें, अपनी पढ़ाई मजबूती के साथ करें और pw परिवार के साथ कक्षा नाइन्थ में बहुत अच्छे नंबरों को प्राप्त करें। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।